नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी दोस्त कविता। Radha ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। बच्चे छोटे हों या बड़े, भिंडी की सब्जी सभी की फेवरेट होती है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं dahi bhindi ki sabji। ये रेसिपी बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी जरूर पसंद आएगी। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने 500 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। पानी सूखने के बाद भिंडी को काटेंगे। इस तरह की पकी हुई भिंडी को हम हटा देंगे। भिंडी को ऊपर और नीचे से काटेंगे और बीच से कट लगाएंगे ताकि मसाला अंदर तक चला जाए। बीच से कट लगाकर भिंडी को चेक करेंगे, कोई कीड़ा वगैरह हो तो उसे हटा देंगे। सारी भिंडी इसी तरह काट कर तैयार करेंगे। गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। यहाँ पर हमने सरसों का तेल लिया है। तेल के तेज गर्म होने पर कढ़ाई में कटी हुई भिंडी डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर भिंडी को 3-4 मिनट तक फ्राई करेंगे। 70-80% भिंडी गलने पर भिंडी को निकालेंगे। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल के तेज गर्म होने पर हाफ टी स्पून मेथी दाना, एक पिंच हींग, दो मीडियम साइज की प्याज को ग्रेटर के मीडियम साइज से ग्रेट करके डालेंगे। प्याज के कलर चेंज होने पर एक चम्मच नमक और एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। 2-3 मिनट तक इसे भी फ्राई करेंगे। एक कटोरी में 3 चम्मच दही, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी, 1 टीस्पून लाल मिर्च डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालकर दही और मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस दही के पेस्ट को कढ़ाई में डालेंगे। इस समय हमारी गैस की फ्लेम लो है। 2 बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। मसालों से ऑयल सेपरेट होने पर एक कटोरी पानी कढ़ाई में डालेंगे। सबको अच्छे से चलाएंगे। ग्रेवी में एक बॉयल आने पर गैस की फ्लेम लो रखेंगे। फ्राई की गई भिंडी कढ़ाई में डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे।
लो फ्लेम पर भिंडी को ढककर दो तीन मिनट तक पकाएंगे। दो तीन मिनट के बाद भिंडी को चेक करते हैं। भिंडी को अच्छे से चलाएंगे। भिंडी हमारी अच्छे से गल गई है। गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे। दो तीन मिनट तक भिंडी को ढककर रखेंगे। तवे पर ड्राई रोस्ट की गई कसूरी मेथी को हाथों से मसल कर डालेंगे। हाफ टी स्पून गरम मसाला और बारीक कटा हरा धनिया डालेंगे। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। दही भिंडी की सब्जी बनकर तैयार है। दही भिंडी की सब्जी को प्याज की रोटी के साथ सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।